प्रज़री स्पाज ऐसी चीज़ इसमें कहीं पर आपका सुकून मौजूद है मैं मानता हूँ कि खुद पर तरस खाना सबसे रियायती भावना है और ये आपको कहीं नहीं ले जाती लेकिन ये आपको कुछ देर के लिए वाकई अच्छा मेहसूस कराती है आप इस बारे में क्या कहेंगे तरस का पातर होना लगजरी कैसे है मुझे समझ नहीं आता इस भावना में आपको जबरदस दिलासा मिलती है थोड़े वक्त के लिए ही सही खुद पर तरस करना बहुत खुशनुमा हो सकता है खुद के लालचों को पूरा करने की तरह देखे शांती प्रसन्नता और खुशाली हासिल करने के बहुत से तरीके है ऐसा हुआ शंकरन पिला है शंकरन पिला है थोड़ा अपमान करने वाला पती था वो गालियां देता था वो अपनी बीवी पर चिलाता था लेकिन वो हमेशा शांत रहती थी उसने कभी प्रतिक्रिया नहीं की एक दिन वो गुसे से चिलाने के बीच में रुका और उसने पूछा मैं जो भी कहता हूँ चाहे जितनी भी गालियां बकता हूँ तुम शांत रहती हो तुम ऐसा कैसे करती हो वो बोली मैं टॉलेट साफ करती हूँ उसने पूछा क्या टॉलेट साफ करने से तुमें शांती कैसे मिलती है वो बोली मैं तुमारा टूथब्रश इस्तिमाल करती हूँ तो इस चकर में मत पढ़िए आप कई लोगों को आइडिया दे रहे हैं ये रिष्टा नहीं है ये तो बदले की कहानी है मैं बस कह रहा हूँ कि आप कई अलग-अलग तरीकों से शांती और सुकून हासिल कर सकते हैं आपने समाधान अपने ही भीतर से खोजने होते क्योंकि मैंने एक बड़ी रुमांचक लाइन पढ़ी थी कि जीवन आपको छू नहीं सकता आपको खरोच नहीं लगा सकता आपको नुकसान नहीं पहुँचा सकता आप अपने जीवन में खुद ही अपनी उर्जा बनाते हैं आप इस ब्रह्मांड में हैं आपको इस दुनिया में लाया गया है आप इसके साथ क्या करते हैं ये आपके नियंतरन में जीवन आपके खिलाफ नहीं है आप क्या हासिल करते हैं और आप क्या करते हैं वो आपके अपने कर्मों, आपकी भावनाओं और जो सुखद स्थिती आप अपने भीतर पैदा करते हैं उसका नतीजा है ये बात मेरे दिल को छूग गई क्योंकि ये चिंता, डर और उस सब संघर्ष की बहुत व्यापक और विस्तरित चुबन को आसान बना देती है मेरे लिए हमारे अस्तित्व के तीन स्थम्ब है फैमिली, फॉर्चून और फरिष्टा मैं मानता हूँ कि यही धर्म, भगवान और बाकी हर चीज़ का नतीजा है सद्गुरु जब हम परिवार की बात करते हैं तो कुछ चीजों ने हमेशा मुझे हैरान किया है और मैं आप जैसे प्रबुध व्यक्ती से उनके जवाब चाहता हूँ या उनके पुष्टी करना चाहता हूँ जैसे मेरे अंदर हमेशा ये सवाल उठता है कि पिता और पुत्र के बीच एक असहज दूरी क्यों रहती है उस रिष्टे में हमेशा समस्या क्यों रहती है मुझे यकीन है यहां मौजूद लोगों में बहुतों ने अपने घरों में अपने महाल में इस भावना को महसूस किया आपके मुताबिक इस दूरी की बुनियादी वज़े क्या है क्योंकि हर प्रीडी वह ही गलती करती है जिसका मतलब है कि वो बिलकुल नहीं सीख रहे है जब हम फैमिली कहते है आपको पता है इटली में फैमिली का मतलब अपराध होता है हाँ माफिया को हमेशा फैमिली कहा जाता था तो एक तरह से ये एक तरह का अपराध है परिवार किसी भी समाच के निर्मान की सबसे बुनियादी वेवस्था है पर इसका मतलब ये नहीं है कि आपको भी बुनियादी बने रहना चाहिए क्योंकि ये एक शारीरिक पहचान है शरीर एक असलियत है हम इससे इंकार नहीं कर सकते बेशक ये एक तरह से कम से कम कुछ हट तक हमारे माता पिता ने इसे हमें दिया है आज ये जैसा है जैसे ये दिखता है ये उनकी वज़े से उन्हें ये किसी और ने दिया वो अलग बात है लेकिन हमको ये उन्होंने दिया था तो ये एक शारीरिक पहचान है खुद को अपनी शारीरिक पहचान तक सीमित रखना एक पूरे जीवन काल के लिए ये एक अपराद है क्योंकि ये बहुत सारी चीजें पैदा कर देता है इस देश में इस देश ने लंबे अर्से से कष्ट सहे हैं अभी आपने महाभारत का विडियो रिलीज किया है पूरा महाभारत एक पारिवारिक समस्या है ये धृतराष्ट्र सिंड्रोम है हम अब भी कष्ट सह रहे है मेरा बेटा ही सबसे अच्छा है चाहे जो हो आज भी हम वही चीज जहल रहे है मेरा बेटा सबसे अच्छा है चाहे जो हो उसे ही राजा बनना चाहिए परिवार एक बुन्यादी पहचान है जिसके साथ हम पैदा हुए है आपके बचपन के लिए ये एक शांदार चीज है क्योंकि उस परिवारिक सहयोग के बिना कई मायनों में आप वो नहीं होते जो आप आज हैं ठीक है? तो मैं पूरा समान और समुच्चत आदर देता हूँ परिवार व्यवस्था को क्योंकि इनसानी बच्चा इस तरह पैदा होता है कि मा की कोक से बाहर निकलते ही आप अपने पैरों पर खड़े होकर दूसरे जीवों की तरह चीजे नहीं कर सकते लंबा समय लगता है एक बच्चे को पूरा आदमी और बच्ची को पूरी औरत बनने में ये एक लंबा समय है जहां एक परिवार का पालन पोशन्ट सबसे महत्वपूर्ण होता है इसमें कोई शक नहीं है लेकिन आपको उस पहचान से बाहर निकलना होता है लेकिन कई लोग उस पहचान से कभी आगे ही नहीं बढ़ पाते जिसके लिए वो पीड़ा सहते हैं और कभी-कभी अगर वो किसी खास जगा पर पैदा होते हैं तो उनकी वज़े से पूरा देश कश्ट सहता है आपको उस से बाहर निकलना चाहिए एक बच्चे के तौर पर ये बहुत ज़रूरी है कि आपकी पहचान परिवार के साथ जुड़ी हो लेकिन व्यस्क होने पर आपसे उमीद की जाती है कि आप अपनी शारिरिक पहचान से उपर उठें क्योंकि शरीर सबसे बुनियादी पहचान है आपको उससे उपर उठना होगा तो सवाल ये है कि क्या ये ज़रूरी है कि हर पिता और हर बेटे के बीच किसी तरह की समस्या हो ये पिता और बेटे की बात नहीं है दरसल एकी घर में दो मर्द रह रहे हैं जब आप 8-10 साल के थे तो आपके पिता भगवान जैसे थे जब आप 15-16 के हुए तो ये समस्या शुरू हुई क्योंकि आप भी मर्द बनना चाहते हैं और वहाँ जगा काफी नहीं है वो बड़ा मर्द बहुत सारी जगा घेरे हुए और वो आदमी सोचता है ये मेरी जगा है ये कौन है वो दोनों एक दूसरे को पिता और बेटे के तौर पर पहचान भी नहीं सकते क्योंकि अब वहाँ कोई पिता और बेटा नहीं है बस उसी घर में दो मर्द हैं और जगा काफी नहीं है ऐसा सिर्फ इंसानी परिवारों में ही नहीं होता हर जीव चाहे वो हाथी हो या भैसा या जो भी हो हर जीव के जीवन में ऐसा होता है कि कुछ न कुछ टक्राव होगा और या तो छोटा जानवर जुंट से बाहर चला जाता है या बड़ा वाला बाहर चला जाता है ऐसा हर जगा होता है क्योंकि ये कोई पिता और बेटे के बीच की समस्या नहीं है दो मर्द आपस में एक ही जगा को साजा करने की कोशश कर रहे हैं और उसी एक औरत को जिसे एक मा कहता है और दूसरा पतनी है ये निश्यत और पर उस गहरे भ्रहम को तोड़ देता है जिसके साथ ये देश चलता रहा है क्योंकि उसी घर में दो औरतों का होना हमेशा समस्या माना जाता था आपने तो इसे बस उल्टा कर दिया है जो मुझे सच लगता है क्योंकि समस्या ऐसी चीज में है कि दो मर्द एक साथ नहीं रह सकते ये औरतों के बीच भी होता है लेकिन अलगतर हैसे लेकिन अपने टकराव को छिपाने का औरतों का अपना तरीका होता है वो इसे खास नारी सुलब तरीके से करती है आदमी इसे ज्यादा आमने सामने करेंगे सींग से सींग लडाना मर्दों का तरीका है औरतों का तरीका अलग होता है वो अलगतर हैसे करेंगी लेकिन टकराव होता है